जय जगन्नाथ, जय पंचसखा। Satya Bhanja के YouTube चैनल में आप सबका स्वागत है।
Satya Bhanja YouTube चैनल में प्रकाशित होने वाले एक वीडियो का हम आज अनुवाद करेंगे, जो Satya Bhanja जी और पुलिन सर, जो कल्कि लीला पुस्तक का रचयिता बहुत बड़े रिसर्चर हैं, उनके बारे में है। और ये पिछले वीडियो जो हम गहरा टिकरी के ऊपर किए थे उसका कंटिन्यूएशन वीडियो होगा।
पिछले वीडियो में जैसे पुलिन सर ने कहा था कि प्रभु को कौन-कौन हेल्प करेगा तो गोहरा टिकिरी में, तो हम लोगों ने देखा था अमेरिका, यूके वो दोनों हेल्प करेंगे और रशिया भारत के अगेंस्ट हो जाएगा। और हम लोगों ने देखा था कैसे बाहरी मुस्लिम सेना जो पुरी में अटैक करके फिर यूके और भारतीय सेना को कटक से भी खदेड़ देंगे। फिर जब उनको पता चलेगा कि प्रभु जगन्नाथ, प्रभु बलभद्र गहरा टिकरी में है तो वहाँ भी अटैक करेंगे और प्रभु उन लोगों को हरा के जो बचे कुचे रहेंगे वो सब काशी भाग जाएंगे और कैसे काशी नगरी जलमग्न हो जाएगा। उससे पहले प्रभु उनका संहार करेंगे, सबको मार देंगे, उसके बाद काशी नगरी जलमग्न हो जाएगा। तो ये सब हम लोगों ने पिछले वीडियो में सुना था। फिर हम लोगों ने आगे भी सुना था कैसे प्रभु तैंतीस हाथ, थर्टी थ्री हाथ, अराउंड फोर्टी फोर्टी फाइव फीट ऊपर ऊंचा एक मंच में बैठेंगे और भक्त सब भजन कीर्तन करते रहेंगे और रास भी चल रहा होगा। तो बहुत सारे लीला के बारे में हमने सुना था। सात दिन सात रात तक युद्ध होगा और आठवें दिन कैसे प्रभु सब खत्म करेंगे, युद्ध का युद्ध खत्म करेंगे। तो ये सब हम लोगों ने पिछले वीडियो में सुना था। तो इस वीडियो में हम लोग उसका कंटिन्यूएशन करेंगे। तो पुलिन सर कहते हैं कि प्रभु कल्कि का जो लीला है, तो उस लीला में अनादि पुरुष जो प्रभु हैं, प्रभु कल्कि जो है, जिनको हम अनादि पुरुष कहते हैं, उनका तीन, तीन जन्म होगा, वो तीन जन्म लेंगे। ठीक है। तो पहले जन्म में वो आएंगे धर्म धर्म प्रचार करने के लिए। तो प्रभु का पहला जन्म होगा धर्म प्रचार करने के लिए, वो आएंगे हर जगह धर्म का प्रचार करेंगे। दूसरी बार जब वो आएंगे सब, तब वो सब भक्तों के लिए आएंगे, सब भक्त को एकत्रित करने के लिए आएंगे, सब भक्त को इकट्ठा करने के लिए आएंगे। और एक, सबको एकत्रित इकट्ठा करने के बाद वो उनको एक आदेश देंगे कि जब तक मैं नहीं आता हूँ फिर से, तब तक तुम कुछ मत करना, तुम बस भगवान का नाम जपो और सब एकत्रित होकर रहो। जब तक मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ, जब तक मैं फिर से नहीं आ रहा हूँ, तुम कुछ मत करना। वो उनके भक्तों को प्रभु अपने उनके पिछले जन्म के बारे में बोलेंगे। हर भक्त, जिस जिस भक्त को प्रभु को बताना होगा, वो उनको अपने पिछले जन्म के बारे में बोलेंगे, उनका पिछले जन्म में नाम क्या था, वो क्या करते थे, ठीक है, सब डिटेल्स में सब भक्तों का अपने बा, उनके बारे में सब बताएंगे। और इस जन्म में उनका क्या रोल है, उनका क्या काम है, वो भी भक्तों को दूसरे जन्म में वो बताएंगे। प्रभु के तीसरे जन्म में वो शून्य से आएंगे, उनका माँ के गर्भ से जन्म नहीं होगा, वो शून्य से आएंगे। प्रभु कहाँ रहेंगे, प्रभु कब आएंगे, कब घर छोड़ेंगे, कहाँ उनका घर होगा, कैसे घर होगा उनका, किसके साथ उनका शादी होगा, जिनको वो शादी करेंगे वो कहाँ से होंगे, कौन से जाति से होंगे, तो प्रभु के बारे में सब कुछ लिखा हुआ है। और सनातन धर्म का प्रचार प्रभु अपने भक्तों के साथ पूरे देश भर में करेंगे। तो युद्ध होने ख़त्म होने के बाद जब सतयुग आएगा तब एक ही धर्म होगा, वो है सनातन धर्म। मालिका में लिखा है कि 111 देश सनातन धर्म को मानेंगे और 111 देश मालिका को भी मान्यता देंगे। जो रशिया जो युद्ध के वक्त भारत के अगेंस्ट में और भारत के खिलाफ होगा, वो देश प्रभु के चरणों में आके माफ़ी मांगेगा, प्रभु के चरणों में सोना देगा, सोना से प्रभु को प्रभु के चरणों में वो सोना देंगे, प्रभु को माफ़ी मांगेंगे। उन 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 वो जो गलती उन्होंने किया है उनको उनका पश्चाताप होगा। और रशिया पहला देश होगा जो सनातन धर्म को मानेगा। रशिया में हर कोई सनातन धर्म को मानेगा, सब सनातन धर्म को अपनाएंगे। और दूसरा देश जो सनातन धर्म को मानेगा वो है ब्रिटेन, यूके। और तीसरा देश वो होगा जर्मनी, जो सनातन धर्म को अपनाएगा। तो ये तीनों सबसे पहले देश है जो सनातन धर्म को मानेंगे। पहला रशिया, दूसरा ब्रिटेन और तीसरा होगा जर्मनी। अब बात आता है अमेरिका, यूएसए का। तो यूएसए भी सनातन धर्म को अपनाएंगे, लेकिन रशिया और यूएसए के बहुत सारे पार्ट्स और बहुत सारे उनके स्टेट्स होंगे जो ख़त्म हो जाएंगे, जो जिनका नामो निशान नहीं रहेगा, और जो बचे होंगे वो सनातन धर्म को अपना लेंगे। तब क्वेश्चन आता है चाइना, यूएस के बाद क्वेश्चन आता है चाइना। चाइना इतना बड़ा कंट्री है, उनका क्या होगा? चाइना पूरा ख़त्म हो जाएगा, कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाएगा। पुलिन सर कहते हैं कि China will completely get destroyed और उनका कोई नामो निशान नहीं रहेगा। तो नॉस्ट्रेडामस ने लिखा है कि जो मंगोलियन रेस है, जो मंगोलियन मंगोलिया से जिनका जन्म हुआ है, मंगोलियन रेस, पूरा दुनिया से वाइप आउट हो जाएगा, पूरा ख़त्म हो जाएगा, पूरा सफाया हो जाएगा उनका। जैसे Japan, Taiwan, Indonesia, Malaysia, Thailand, Philippines, Singapore, जितने भी मंगोलियन रेस, चाइना, तो जितने भी मंगोलियन रेस है वो सब ख़त्म हो जाएंगे, पूरा वाइप आउट, पूरा मतलब सफाया हो जाएगा उनका। जापान तो पूरा समुद्र में डूब जाएगा, पूरा जलमग्न, पूरा समुद्र के नीचे चला जाएगा जापान। तो Satya Bhanja जी पूछते हैं कि एशियन कंट्री में कौन-कौन रहेगा, कौन-कौन बचेंगे? तो पुलिन सर कहते हैं कि एशियन कंट्री में बहुत सारे मुस्लिम कंट्रीज हैं जो ख़त्म हो जाएंगे और अखंड भारत हो जाएगा। पाकिस्तान का एक पार्ट पूरा जलमग्न हो जाएगा जो अरेबियन सी की साइड है, जैसे कराची, सिंध, बलूचिस्तान, और भारत के साइड राजस्थान, वो भी जलमग्न हो जाएगा। पहले वो जो अभी जो रेगिस्तान है, पहले वो समुद्र था, तो वो रेगिस्तान फिर से समुद्र हो जाएगा। तो राजस्थान का जो डेजर्ट, जो मरुभूमि है, रेगिस्तान है, वो पहले समुद्र था और फिर से समुद्र हो जाएगा। ऐसा बहुत सारे देश है जो पूरा समुद्र के नीचे चले जाएंगे। यूक्रेन का नामो निशान नहीं रहेगा, वो रशिया में फिर से मिल जाएगा, जैसे पाकिस्तान इंडिया से मिल जाएगा। यूरोपियन में भी बहुत सारे ऐसे कंट्रीज है जो जो जलमग्न हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएगा, जिनका नामो निशान रहेगा। फ्रांस के कुछ पार्ट जल में डूब जाएंगे, जलमग्न हो जाएंगे। तो ऐसे बहुत सारे कंट्रीज़ है जो सतयुग तक जलमग्न हो जाएंगे, जिनका नामो निशान नहीं रहेगा, जिनका नाम पहले हम लोग सुने होंगे वो नहीं रहेगा, सब जल के अंदर डूब जाएंगे। तो एशियन कंट्रीज़ बहुत सारे हैं, यूरोपियन कंट्रीज़ बहुत सारे हैं। तो पुलिन सर कहते हैं कि यह सब आगे होने वाला है। गोहिरा टिकिरे का जो युद्ध होगा वो उड़ीसा का अंतिम युद्ध होगा। उसके बाद उड़ीसा में कोई युद्ध नहीं होगा। वहाँ बहुत सारे सेना मरेंगे, ऑलमोस्ट नाइन्टी नाइन्टी एट थाउजेंड सेना वहाँ युद्ध में मर जाएंगे। उसमें से बहुत सारे फॉरेन जबर सेना जो आए होंगे उनका खात्मा हो जाएगा। लेकिन क्या बस उड़ीसा में तब अटैक हुआ होगा या पूरे भारत में अटैक हुआ होगा? क्या इंडियन आर्मी, इंडियन सेना जो है वो जीत जाएगा, जीत पाएगा? तो पुलिन सर कहते हैं कि तब प्रभु कल्कि, तो प्रभु कल्कि के बहुत सारे जन्म हैं, तो वहाँ प्रभु उत्तर कल्कि का नाम से एक प्रभु होंगे, प्रभु कल्कि होंगे। तो उत्तर कल्कि वो आएंगे, वो साउथ साइड से, वो केरला से पहले युद्ध करना स्टार्ट करेंगे और धीरे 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 करके केरला के जवार को वहाँ से हटाएंगे, जीतेंगे प्रभु वहाँ से। ऐसा करते करते पूरा साउथ इंडियन, साउथ इंडिया वो जीत जाएंगे। तो दूसरा ऐसा सिचुएशन है छतिया में, जब प्रभु बलभद्र, प्रभु जगन्नाथ और माँ सुभद्रा आए होंगे, और छतिया में वो सात दिन रहेंगे, उसके बाद वो पारादीप चले जाएंगे। तब प्रभु बलभद्र को जब ले जा रहे होंगे तब उनका राइट हैंड और राइट हाथ वो वो टूट जाएगा, जो बायां हाथ है वो टूट जाएगा। और तब एक मुस्लिम भक्ति होगा जो उसको जोड़ के ठीक करेगा। तो ये एक दूसरा इंसिडेंट है जहाँ पर मुस्लिम भक्त प्रभु को हेल्प कर रहा है या प्रभु के लिए वो कर रहे हैं। तो रिपेयर करने के बाद भक्त प्रभु बलभद्र जगन्नाथ सुभद्रा को वहाँ से लेके पारादीप पारादीप चले जाएंगे। तीसरा सिचुएशन है कि नरसिंह दास और यशवंत दास जो कि प्रभु जगन्नाथ प्रभु बलभद्र के रूप में जन्मे होंगे और वह मक्का मदीना गए होंगे युद्ध करने के लिए, और वहाँ उनको जबर सेना घेर लिया होगा। मतलब वो वहाँ गए हैं युद्ध करने के लिए और चारों तरफ जबर सेना है। तब एक मुस्लिम भक्त उनको हेल्प करेंगे वहाँ से बाहर निकलने के लिए। तो वो उनको रास्ता दिखाएंगे कैसे वहाँ से बाहर निकल के वो जा सकते हैं। तो ये तीसरा ऐसा सिचुएशन है जहाँ पर और इंसिडेंट होगा जहाँ पर एक मुस्लिम भक्त भगवान का सहायता करेगा, भगवान को हेल्प करेगा। और ये तीसरा वाला सिचुएशन ये जायफुल मालिका में, में लिखा हुआ है। ऐसा नहीं है कि सब मुस्लिम भारत के खिलाफ या प्रभु के खिलाफ होंगे, लेकिन कुछ है जो विदेशी मुस्लिम सेना जो भारत पे अटैक करेंगे और प्रभु से युद्ध करेंगे, उनको हेल्प करेंगे और भारत के खिलाफ होंगे और इन सब का नाश हो जाएगा। प्रभु इन सब का नाश कर देंगे जो भारत के खिलाफ होगा, जो अधर्मी होंगे, जो सनातन धर्म के खिलाफ धर्म के खिलाफ होंगे, जो प्रभु से युद्ध करेंगे, उन सब का नाश हो जाएगा। दोस्तों, इस गोयरा टिकरी सीरीज़ में कल्कि लीला पुस्तक के रचयिता श्री पुलिन बिहारी पंडा सर ने बहुत कुछ रहस्य का खुलासा किया है। जैसे गोहरा टिकरी का लीला के लीला के बारे में उन्होंने बोला है, कटक में क्या होगा उनके बारे में बोला है, विदेश सेना कैसे भारत के हेल्प करेंगे, जैसे यूएस यूके सेना हेल्प करेंगे, रशिया अगेंस्ट में होगा, बाली राजा कहाँ जन्मे होंगे, जैसे वो यूएस में जन्मे होंगे, जबर सेना कैसे अटैक करेंगे और उनका अंत कैसे होगा, जबर सेना कैसे पुरी में आएंगे, वहाँ पर सात दिन रहेंगे, उसके बाद वो यूएस सेना को हराएंगे, हराने के बाद कैसे यूएस सेना कटक तक आएंगे, फिर वहाँ से उन लोग गोहरा टिकरी आएंगे, फिर मुस्लिम कंट्री वहाँ आएंगे, फिर कैसे प्रभु उनको हरा के काशी नगरी तक उन लोग भाग जाएंगे, फिर काशी नगरी में वहाँ उनका बलभद्र का अंश अवतार अंत करेगा, फिर काशी नगरी कैसे जलमग्न हो जाएगा, मुस्लिम भक्त कैसे प्रभु को सहायता करेंगे, हेल्प करेंगे। तो ये सब पुलिन सर ने ये सब रहस्य खोला है। तो दोस्तों आप लोगों को कैसे लगा ये सीरीज़, गोरिया टिकरी सीरीज़, आप लोग comment बॉक्स में लिख के बताइए। और किस किस बारे में और जानना चाहते हैं पुलिन सर को और क्या क्वेश्चन करना चाहते हैं, आप क्वेश्चन कीजिए, हम लोग पुलिन सर तक पहुंचाएंगे और हो सके तो उसके ऊपर भी हम लोग एक वीडियो बनाएंगे। चलिए दोस्तों, भगवान का नाम लेते हैं और इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा।